एक बड़ी सुन्दर कथा याद आई भागवत में है एक बार ब्रह्मा जी के पास नारज जी पहुँचे है नारज जी ब्रह्मा जी के पुत्र है मानसिक पुत्र सरश्टी के प्रारम में ब्रह्मा जी ने मानसिक पुत्र पैदा किये थे चत्रकुमार, चारकुमार, नारजीर, दस महाजन, इत्यादी रिशीर ये सम्मानसीक पुत्र, शत्रुपा और मनु से जो संताने पैदा हुई, ये मैथुन क्रिया से पैदा हुई इससे पहले ब्रह्माजी ने काफी चेश्टा की संसार को फुल फिल करने की भर देनी की संतानों से, मानसीक रूप से, लेकिन उससे असंबव रहा, हो नहीं सका कुछ, कुछ पैदा हुए, ज्यादा नहीं तो फिर महाजन है, उन्होंने स्रश्टी को आगे बढ़ाया, बच्चे पैदा किये लेकिन प्रथम जो मैतुन क्रिया से संतान पैदा हुई, वो मनु और सत्रूपा से हुई देहुती मनु और सत्रूपा की बेटी थी, जो मैतुन क्रिया से उत्पन हुई और भी दक्ष महाराज के पुत्र हुए, दक्ष महाराज से बहुत संताने उत्पन हुई, शंकर भगवान से, ऐसे स्रश्टी के महाजनों से संताने आगे चली देहुती माता, कपिल देव भगवान, जो 24 अवतारों में एक अवतार गिने जाते हैं, उनकी मा है, वो सत्रूपा और मनु की बेटी है भागवत्तम में इसका वर्णन है कि मनु और शत्रूपा से मैथुन क्रिया करने से, ये जो हम लोग सब आगे आए, मैथुन क्रिया प्रारंबुई और बच्चे पैदा होने लगे, इससे पहले ब्रह्मा जी मानसिक रूप से पुत्र और जो भी कुछ पुत्रियां अपने सदेव ध्यान में मगन रहते हैं, मैं प्रत्वी लोग पर गया था, वह मैंने एक बड़ा आश्चरी देखा, क्या देखा नारत, क्यों परिशान हो रहे हो, पिता शेरी बात ही ऐसी है, मुझे उलजन में डाल दिया, मैंने देखा कि प्रत्वी लोग पर एक द्वार का कि उन्होंने 16,108 रानिया रख रखी हैं, ब्रह्माजी कहते हैं, तो इसमें आश्चरी क्या हो गया, अरे इस ब्रह्माण में तो ऐसे ऐसे लोग हुए हैं, जिनके हजारा हजारा रानिया हुए हैं, एक राजार चित्रकेतु थे, उनके एक करोर रानिया थी, तो यह कौन स बात यह नहीं है, बात कुछ और है, क्या है फिर नारत बोलो न, पिताश्री मैंने छुपके छुपके देखा, कि वो 16,108 रानियों के साथ में, वो योगी कर्शन, 16,108 जगे प्रगट होता है, और एक ही समय में, और अलगरे मुद्राओं में, किसी रानियों के हाथ से भोजन कर रहा है, किसी रानियों के साथ में बैठा है, किसी रानियों को आलिंगन कर रहा है, किसी रानियों की बेनी गूत रहा है, किसी रानियों को फूल पकड़ा रहा है, अलगरे मुद्राओं में, एक समय में, 16,108 क्रशन बन के प्रगट होते ह मैंने ये बड़ा आश्चरिय देखा मैंने तो कानों से सुना भी नहीं ऐसा आश्चरिय आँखों से देखना तो दूर है तो ब्रह्माजी को थोड़ा सा चटका लगा कि क्या कह रहा है ओ नारद ऐसा कोई भी मेरे ब्रह्माण्ड का सबसे स्रेष्ट योगी अपने शरीर को और हाट जगे विवाजित कर सकता है यानि एक साथ नौ सरीर में प्रगट हो सकता है एक स्रेष्ट ग्रेट योगी, ग्रेट मिश्टिक लेकिन तुम कह रहे हैं ये बात तो कोई योगी पुरुष नहीं कर सकता स्रेष्ट नारायन ये कारिये कर सकता है तुमने तो मुझे ब्रह्म में डाल दिया क्या वो नारायन तो नहीं है लेकिन ठीक है मैं इसकी परिक्षा लूँगा मैं तुमारी बात सुनकर के ब्रह्मित हो गया हूँ, मुझे खुद जाना पढ़ेगा और ब्रह्मा जी दुआरे का माई चत्रमु की ब्रह्मा हमारे ब्रह्मांड के और दुआरपाल को बोलेगी भाईया, दुआरका धिश के दर्शन करने आया हूँ, जाकर बोलो कि तुमारे दर्शन करन तुमको मिलने के लिए ब्रह्मा आया है मैं वो मैंने दर्शन सब्ट भोला लेकिंग दर्शन कर नहीं मिलना ही आए ब्रमाजी तो दर्शन सब्ट को अटा दीजी द्वार पालने कहा कि ठीक है मैं जाकर के द्वार कदीष को सूचना देता हूं कि आप मिलने आए हैं द्वार कदीष की जय हो क्या बात है प्रहरी भगवान आप से मिलने के लिए ब्रह्मा जी आये हैं दर्वाजे पे खड़े हैं कौन से ब्रह्मा हैं दास का अपराद क्षमा करें मैं ये तो पूछना भूल गया कि आप कौन से ब्रह्मा हैं जाओ पूछ कर आओ तो द्वारपाल ने आके ब्रह्मा जी को पूछा कि द्वार का दीश पूछ रहे हैं कि आप कौन से ब्रह्मा हैं तो ब्रह्मा जी को बड़ा गुसा आया क्रोधित हो गए क्या कौन से ब्रह्मा है क्या मेरे अलावा कोई और भी ब्रह्मा है अरे ये द्वार पालों की तो अकल ऐसी छोटी होती है ठीक है इदर आओ जाकर द्वार काधीश को बोलो कि समत कुमार चत्र कुमारों के पिता श्री चत्रमु की ब्रह्मा आए ठीक है द्वार पाल ने जाके बोला कि भगवान चत्रमु की ब्रह्मा आए चत्र कुमारों के पिता श्री परम व्योहार है परमिश्वर है उनका व्योहार भी परम है वो उन्होंने व्योहार किया ब्रह्मा जी को अंदर बुलाया और खड़े हो गया अपने आसन से हाथ जोड़ करके आईए ब्रह्मा जी आसन ग्रहन कीजिए ब्रह्मा जी तो गुस्थे में थे कि आकर पूछा क्यों कि कौन से ब्रह्मा का कि नहीं मैं आसन तब तक ग्रहन नहीं करूँगा मैं आसन जब तक ग्रहन नहीं करूँगा मैं आसन तब तक ग्रहन नहीं करूँगा जब तक तुम मुझे यह नहीं बता दो कि तुमने द्वारपाल से क्यों पूछवाया कि कौन से ब्रह्मा आए है क्या मेरे सिरा कोई और ब्रह्मा भी है भगवान स्रीकर्ष्ण मुस्क्रा ऐसे ही मुस्काते हैं मुस्कराने लगे कहने लगे बस ब्रह्मा जी इतनी सी बात के लिए इतने गुसा कर रहे हो पूछ नहीं चाहते हो तो मैं अवश्च बतला दूँगा बहुत लें यस मैं पूछ नहीं चाहता हूँ मैं जानना चाहता हूँ कोई और भी ब्रह्मा है बड़ी बेश जिती करते हो दूसरे की दरवाजे पाये हो एक कि कौन से ब्रह्मा आए ठीक है ब्रह्मा जी मैं आपको अवश्च इसका जवाब दूँआ तो भगवान ने जो अपना योग हाथ फैलाया हवा में और दूसरे ब्रह्मा वाप्रगट होगे ये ब्रह्मा की दस मुख थे और अगले खशन एक ब्रह्मा और प्रगट होगे जिनके सौ मुख थे ब्रह्मा को इशारा मिल गया अनम्तु ब्रह्मांडों के ब्रह्मा को इशारा मिल गया दौर का पूरी माने का भगवान की दिभी लीला भगवान की भगवान ने निमंत्रित आमंत्रित किया आवान किया तो ब्रह्मा आने लगी तो वह सो मुखवाले ब्रह्मा आए और हजार मुखवाले ब्रह्मा आए और दस जार मुखवाले ब्रह्मा आए और एक लाख मुखवाले ब्रह्मा भी वहाँ आए और दस लाख मुखवाले भी ब्रह्मा वहाँ पर आए और भागत में शुग्दे गुष्वाम जी कह रहे है कि एक करोड मुख वाले ब्रह्मा भी वहाँ पर आके उपस्तित हुए और सभी ब्रह्मा अपने अपने पार्षदों के साथ हंसों के उपर बैठ कर आए और हंसों से उतर कर भगवान की अस्तुति कर रहे हैं गोविंद हम आदिपुर्श्वम तमा आम भजामी यह अनंत ब्रह्मा को देख करके यह चत्रमु की ब्रह्मा की हालत तो बेकार हो गई गब्रा उठे और गिर्गडान लगे और मूर्चित हो गए मूर्चित हो गए भगवान स्री कृष्ण के चरणों में गिर गए भगवान ने सभी ब्रह्मा की अस्तुति की ब्रह्मा को जाने का आदेश दिया कोई नहीं है इस समय ब्रह्मा जी मूर्चित पड़े हैं चरणों में चत्रमु की ब्रह्मा बगवान ने कहा ब्रह्मा जी उठो ब्रह्मा जी गोहुश आया और उठे हाथ जोड़े गिर गड़ाते कापते हुए कि ये क्या ये जो मैंने अभी देखा ये बिभिन ब्रह्मा और हजार लाग करोड़ों मुखों वाले ये क्या सत्त है बगवान ये मेरी आखों का ब्रह्म है ये भी मुझे बतला दीजिए ये सत्त है ब्रह्मा ब्रह्मा जी ये सत्त है ये परम सत्त है ये बहुतिक सरश्टी में बड़े बड़े ब्रह्मांड है जापर मुझे ब्रह्माओं के आवशक्ता होती है सरश्टी करता चौरा सिला की योनियों को रचने वाला ब्रमा ये ब्रमांड जिसमें आप रह रहे हैं सबसे चोटा ब्रमांड है इसमें मुझे चत्रमों की ब्रमा की आवशकता पड़ती है तो आप हैं बाकी और भी ब्रमांड है जांके मुझे हजार मुक्वाला लाक मुक्वाला और दस लाक मुक्वाला और एक करोड मुक्वाला भी ब्रह्मा चाहिए यह बिस्तार वाले ब्रह्मांड है तो आप इसमें इतना शोक मत करिये मैंने पुछवाया दुआरपाल से वो ठीक ही पुछवाया कि कौन से ब्रह्मा है कि चत्र मुकिया, सो मुकिया, जार मुकिया, ताब इतने आग बवुला हो गए, तो ये ब्रह्मा जी ने बहुत पश्चाताप किया, गिड़ गड़ाए, प्रार्तना की, कि मुझे मेरा अपराज, महान अपराज ख्षमा कर दो, एक अपराज मैंने आपका जब किया था, जब आप पांच वर्ष की अवस्था में, बच्छों के बच्छी चराने जाती थे बन के अंदर, ब्रिंदावन में, तो मैं आपके बच्छी और गवालों को चुरा के ले गया था, एक अपराज तो मैंने वो किया था, और ये और एक महान अपराज कर बैठ हमें, मुझे ख्ष ब्रज के अंदर जनम दे दो, कुछ नीच परिवार में भी जनम दे दो, मैं आपका भजन करूँगा, मैं आपसे अलग हो गया हूँ, मुझे ब्रह्मा का पद भी नहीं चाहिए, भगवान तो सब की इच्छाएं पूर्ण करते हैं, ऐसी ब्रह्मा जी की इच्छा आती है, लेकिन भगवान ने कहा कि ये कलपा दो, विसरजामियम, तो ये बार बार सर्ष्टी होती है, प्रला होती है, ब्रह्मिज होती है, अनंत बैकुंट जगत है, परम धाम, मेरा धाम, नेतद भास्यते सूरियों ने शजां को, मैं इनमें नहीं हूँ, मैं आलग हूँ इन से, ये सब मेरी रचना है, फिर भी मैं इससे अलग हूँ, मैं सब प्राणी मात्र के इरदे में हूँ, फिर भी मैं उनके अंदर नहीं हूँ, परमात्मा सरुप से, मेरे अंश, एक्सपेंशन, पार्टली इंकार्निशन, विष्णू, क्षिरदक्षाई विष्णू, तो देख अर्जून, मेरा योगम एश्वर्यम, योग का एश्वर्ये तो देख अर्जून, अवजारंती माम मूढा, मानुसिं तनुम आशितं, परम्भावम एजानंतो, मंभूत महेश्वरम, ये मुर्ख लोग नहीं जानते, जब मैं कि ये मेरा जो शरीर है, ये लगता तो मनुष जैसा है, क्यों मैं मनुष जैसे शरीर में रहता हूँ, जैसा शरीर मैं मनुष रहे, मैंने मनुष को भी ऐसा शरीर दिया, जो मेरा खुद का शरीर है, फिर भी ये लोग मुझसे नफरत करते हैं, मुझे नकारते हैं, मुझे नहीं जाननी की कोशिश करते हैं, मानुसिं तनुम्न आसिन तूम क्योंकि मैं मनुष्य जासे शरीर में मैं भी रहता हूँ परंभाव मेरी सुप्रीम कॉंशटनेस कोई है इस संसार में जिसकी बावना परंभावना और सुप्रीम कॉंशटनेस या consciousness लोग तो consciousness में भी नहीं है unconscious जीवन जी रहे हैं मूर्चा में जीवन जी रहे हैं फिर supreme consciousness कैसे हो सकते हैं सुपर consciousness भी नहीं है सुपर consciousness में भी परमात्मा बिश्णु आते है शिर्दक्षाई विश्णु गर्वदक्षाई विश्णु माहा विश्णु ब्रह्मा जी ने अस्तुति की हैं भगवान की यच्चक्षोर एस सविता सकल ग्रह्नम राजा समस्त सुर्मूर तीर अशेश तेज़ यश्च आग्या ध्रमती संभित काल चक्रो गोविंदमा दिपुर्शं तमाहाम भयामी यह चक्षोर एस यह यूनिवर्सल भगवान का विराथ सरूप है यह औरिजिनल सरूप नहीं है मानुसम सरीर नहीं है ब्यक्तिकत रूप नहीं है यह यूनिवर्सल फाउव है भगवान की क्योंकि इसके अंदर भी तो भगवान बिश्नु बैठे है जैसे आपका शरीर है उसके अंदर आप खुद बैठे है आपके आत्मा के अंदर भी परमात्मा है यह भी भगवान का ही छेत्र है यह भी भगवान है तो यूनिवर्स के अंदर भी भगवान है universal form बगवान कहती कि जो सूरिया है यह मेरा एक नेत्र है इस विराग रूप के अंदर इस सूरिय के सामने सारे देवता लोग सुर्मूर्तीर अशिश देजाओ देवता लोग भी फीके पढ़ जाते हैं चंदर तारे सब फीके पढ़ जाते हैं यह सारे ग्रहे ब्रस्पती शनी बुद्ध मंगल इत्यादी सब फीके पढ़ जाते हैं निश्टेज हो जाते हैं यह मेरा एक नेत्र मात्र है युनिवर्सल फॉर्म में ऐसे अनंत युनिवर्सल शरीर है बहगान की विराभ स्वरूप। इनमा अनंत चक्षू है बहगान की बहगान कहते हैं यह ब्रह्माजी अस्तुती करते हैं कि हे गोविंद आपके ये विराव सरुप के चक्षु सूर्य के सामने ही सारे देवता फीके पढ़ जाते हैं सारे घ्रै नक्षत्र फीके पढ़ जाते हैं ये चक्षुर एस सविता सकल ग्रह्मम राजा समस्त सारे राजा ब्रह्मा अंडों की सब फी के पढ़ जाते हैं राजा समस्त सुर्मूर्तिर अशेश्ट तेजव यश्याज्या भ्रह्मती संबृत काल चक्रो और इसमें वास कर रहे हैं भवान विश्व के आज्या से सारा काल चक्र घुम रहा है सारा युनिवर्स घुम रहा है सुचारू रूप से हम जिन्दा है हमारा प्लानेट जिन्दा है उनकी इच्छा से संबृत सर्वेंट की तरह कारिय कर रहा है सारा ब्रह्मा अपनी इस्थिती में रह करके यच्यक्षूर इस सवितासक